सो हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ मेरी वॉइस प्रॉपर आ रही होगी सभी तक। बार सभी लोग कंफर्म कर देंगे। और आज हम लोग का I R S session number six रहने वाला है और कल हम लोग का महा मैराथन सेशन होगा जिसकी चर्चा मैं कल आप लोगों से कर रहा था, तो वो सेशन कल होने वाला है, ठीक है। गुड इवनिंग सभी को। Samidha, Ponnada, Harish, Bittu, today I am graduate, congratulation Bittu Shah, Apoorva, Purvar, Pooja, X attitude. कल होगी, ठीक है, मैराथन क्लास कल होगी, कल, और कल स्टार्ट होगी फोर पी एम पे। कब तक चलेगी ये तो मैं नहीं बता सकता हूँ, बट फोर पी एम पे स्टार्ट होगी ये क्लास, और कल फोर पी एम पे स्टार्ट करना पड़ेगा अगर हमें थोड़ा सा लंबा क्लास रखना है तो, ठीक है। और अब आपका टाइम सेम रहेगा, वही अराउंड जो फोर पी एम पे हम लोग का रहता था, ठीक है। मोस्टली काम आज मेरे ख़त्म हो चुके हैं। गुड इवनिंग सभी को। धरित्री दास, सिड सैम, सौजन्या, अभिषेक, राघव, निंजा, चलो सभी को गुड इवनिंग। स्टार्ट करते हैं बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए। Lecture नंबर इलेवेंथ है ये, lecture नंबर eleventh and twelfth करने वाले हम लोग, ठीक है, eleventh and twelfth. And most probably आज मैं प्लान कर रहा हूँ कि नाइन थर्टी पी एम के अराउंड देखता हूँ, जैसा भी होता है, अगर मैं फ्री होता हूँ तो एक टेलीग्राम पे आज लाइव रखते हैं, थोड़ा सा इंटरेक्शन करते हैं, ठीक है, नाइन थर्टी पी एम पे इफ़ पॉसिबल अगर हो पाएगा तो मैं रखूँगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following folk dances does not belong to the state of Madhya Pradesh. निम्न में से कौन सा मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित नहीं है? और सभी लोग पार्टिसिपेट करेंगे, सभी लोग आंसर देंगे, और सभी लोगों ने उम्मीद करता हूँ सेशन को लाइक वाइक कर दिया होगा, है ना। <clears throat> चलिए तो पहला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा फोक डांस है जो मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से बिलोंग नहीं करता है? तो फूल पत्ती की अगर बात करें तो ये बिलोंग करता है, और मैंने आपको बताया होगा कि ये जो मालवा रीजन है मध्य प्रदेश का, यहीं पे ही एक्चुअली जो परमार डायनेस्टी थी, परमार किंगडम था, वो यहीं पे रूल करता था मालवा रीजन पे, तो ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, तो फूल पत्ती होगा, ठीक है। बात करें मटकी, ये भी जो मालवा रीजन है मध्य प्रदेश का, वहाँ पे फोक डांस सेलिब्रेट किया जाता है। जवारा की अगर बात करें तो जवारा ये जो बुंदेलखंड <clears throat> रीजन है मध्य प्रदेश और एमपी मध्य यूपी के जो बॉर्डर में पड़ता है बुंदेलखंड, वहाँ पे जवारा जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है? आंसर इसका लाहो होगा। जो लाहो है ये मेघालय का एक फोक डांस है, ठीक है। कहाँ का? मेघालय का। मेघालय के हमने और कौन-कौन से फोक डांस याद किए थे? तो मेघालय में हम तीन ट्राइब पढ़ते हैं, गारो, खासी, जयंतिया। गारो का क्या था? वंगाला। खासी कब आती है आप जानते हैं, जब लोग क्या करते हैं, नंगे कर्म करते हैं, ठीक है। तो नोंगक्रेम इसका खासी ट्राइब करती है। और जयंतिया की अगर बात करें तो जयंतिया करती है बहदिन खलाम। और एक्चुअल में जो लाहो फेस्टिवल वो बहदिन खलाम का ही एक पार्ट है, ठीक है। और एक ट्राइब है यहाँ पे मेघालय में, नाल ट्राइब नाम से, वो इसको परफॉर्म करती है लाहो को प्राइमरली। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। Which of the following animals have a single opening in the digestive system that serves both as mouth and anus? इनमें से किस जानवर के पाचन तंत्र में एक ही द्वार होता है जो मुंह और गुदा दोनों का काम करता है? ऑप्शंस आपके सामने, लैटी हेलमिन्थिस, आर्थ्रोपोड्स, एचिनोडर्माट्स, एचिनोडर्माट्स या फिर अराक्निड्स। ऑप्शंस आपके सामने, जल्दी से आंसर दीजिए। उत्सव, नेहा, सचिन, मनीष, अमन केसी, प्रिया भगत, सबका सही है। चलो तो अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो सही आंसर होगा लैटी हेलमिन्थिस। लैटी हेलमिन्थिस में जो ओपनिंग होती है वो both as mouth and anus दोनों की तरह सर्व करता है। और लेटे, ठीक है, लैटी से हम लोगों ने क्या किया था, लेटे, लेटे यानी कि जो फ्लैट बॉडी होती है, इनको हम फ्लैट वॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं। क्लियर। और ऑर्थोपोड में हमने क्या पढ़ा था? ऑर्थोपोड में हमने ये पढ़ा था कि it is the largest phylum within the, uh, uh, animal kingdom, ठीक है, सबसे बड़ा फाइलम होता है। एचिनोडर्माटा में हमने पढ़ा था कि इनकी स्पाइनी स्किन होती है, इनकी एचिन, ठीक है, चिन चिन कर रही है, ठीक है, तो यानी कि थोड़ी सी चिनचिनाहट हो रही है, यानी कि स्पाइन होंगे उसमें, तो स्पाइनी स्किन होती है एचिनोडर्माट्स की। इसका एग्जाम्पल हम लोगों ने याद किया था star fish, which is not a real fish but an example of Echinodermata, ठीक है। और लाटी एलमेंथिस अपिया, ये याद रखिएगा कि ये हमारे ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब कि ये इनकी थ्री सेगमेंटेड, थ्री सेगमेंटेड फॉर्म में लेयर होती है और इनमें सीलोम नहीं होता है, ठीक है, no coelom. What is coelom? Coelom आपका एक कैविटी होता है, एक ओपनिंग होता है, उसको सीलोम बोलते हैं और इसमें कोई सीलोम नहीं होता है, ठीक है। और आपको बैकग्राउंड वॉइस थोड़ी सी आ सकती है, है ना, मेरी भतीजी है छोटी सी <laughs> वो काफ़ी शोर मचा के रखती है, तो उसी का थोड़ा सा साउंड हो सकता है आपको बैकग्राउंड में सुनने को मिले। अगले क्वेश्चन आते हैं थर्ड नंबर पे। The Revolutionary Socialist Party was established in dash. Revolutionary Socialist Party की स्थापना डैश में हुई थी, बताइए जल्दी से बताइए। इसमें, आ, जो रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी है वो कब बनी थी?
और बाकी यहाँ पे मैं चीज़ें आपको बताना भूल गया, जैसे ऑर्थोपोड में आपको याद आना चाहिए, ठीक है, थोड़ा सा कि जॉइंटेड लेग्स होते हैं, लार्जेस्ट वाले मैंने बता दिया था, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। और इसके एग्जाम्पल्स की अगर बात करें, स्कॉर्पियन, प्रॉन, बटरफ्लाई, कॉकरोच, ये सब इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। और अगर बात करें, ठीक, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, थर्ड नंबर, जो द रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी कब बनी थी? 1929, 40, 1925, फिर 1936। तो सही आंसर होगा 1940। अब इसको आपको कंफ्यूज नहीं करना है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से, ये रेवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी की यहाँ पे बात हो रही है। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी अलग थी और जो आपकी H S R A Hindustan socialist republic association दोनों अलग थे। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की अगर हम बात करें, कल देखा था 1934, आचार्य नारायण देव, जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी ये इसके फाउंडर थे। और एच एस आर ए की अगर बात करें तो 1928 में, 1928 में बनती है, फिरोज शाह कोटला में चंद्रशेखर आज़ाद इसके प्राइमरी फाउंडर थे। तो आंसर इसका 1940 हो जाएगा। और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बिकॉज हम लोगों ने बाकी सारी पार्टीज पहले ही देख रखी हैं। Respiration is which type of reaction? श्वसन जो है वो किस प्रकार की प्रतिक्रिया है? एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक, डिकम्पोजिशन या फिर कॉम्बिनेशन रिएक्शन। रेस्पिरेशन की बात हो रही है। अब आप तब तक ये बताएंगे कि रेस्पिरेशन क्या होता है, तो ये भी रिकॉल करिए रेस्पिरेशन कहाँ पे होता है, रेस्पिरेशन होता क्या है, कितने टाइप के रेस्पिरेशन होते हैं, क्या प्रोडक्ट बनता है, और सारा कुछ जो कि कल ही मैंने आपको बताया था कि जो रेस्पिरेशन होता है, जो श्वसन होता है, एक प्रोसेस होता है जिससे कि हम एनर्जी एक्सट्रैक्ट करते हैं अपने फूड से। जो खाना खाते हैं वो किस फॉर्म में स्टोर होता है, कल देखे थे ग्लाइकोजन। हम इंसानों में, प्लांट्स में किस फॉर्म में स्टोर होता है बताइए। अब ये जो ग्लाइकोजन है सबसे पहले ग्लूकोज में टूटता है, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोलोस-, ग्लाइकोजेनोलिसिस प्रोसेस से टूटता है। उसके बाद ये जो 6 कार्बन मॉलिक्यूल है ग्लाइको, अ, ग्लूकोज, ये पाइरुवेट जो कि 3 कार्बन मॉलिक्यूल है इसमें टूटता है, where in the cytoplasm. Further यहाँ से 3 ब्रांचेस निकलती हैं, aerobic respiration, anaerobic respiration and the respiration in the lack और लैक ऑफ ऑक्सीजन। तो वो हम लोगों ने देखे थे प्रोडक्ट्स क्या बनते हैं, और लैक्टिक एसिड बनता है इन दी एब्सेंस, और sorry not in the absence, in the lack of oxygen, और वही लैक्टिक एसिड क्रैम्प्स डेवलप करता है। ये रिएक्शन जो होती है, जो रेस्पिरेशन रिएक्शन होती है, ये हमारी एक्सोथर्मिक होती है, यानी कि हीट जो है वो इवॉल्व होती है, हीट जो है वो निकलती है, और इसी को हिंदी में बोलते हैं ऊष्मा क्षेपी, ऊष्मा क्षेपी इसी अभिक्रिया को बोलते हैं। एंडोथर्मिक वो रिएक्शन होती है जहाँ पे हीट की नीड होती है। डिकम्पोजिशन हम देख चुके हैं, एग्जाम्पल्स हमने देखे ए जी बी आर, जिस रिएक्शन को हम photography, black and white photography में यूज़ करते हैं। साथ ही साथ हम लोगों ने लेड नाइट्रेट का डिकम्पोजिशन भी पढ़ा था। इस लेड नाइट्रेट के डिकम्पोजिशन में कौन सी गैस निकलती है और इसके कितने मोल्स निकलते हैं वो कमेंट में बताइए, जिस जो ब्राउन फ्यूम्स के फॉर्म में निकलती है, सफ़ेद झाग के फॉर्म में। कॉम्बिनेशन रिएक्शन की अगर बात करें तो इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल हो जाएगा हमारा स्लेक्ड लाइम का कार्बन डाइऑक्साइड के साथ reaction, the gas that turns lime water milky, और ये बना देती है कैल्शियम कार्बोनेट जो कि लाइम स्टोन है हमारा, जो कि मार्बल है, जो कि चौक है। क्लियर है। और अगर हम प्लांट्स में बात करें तो हमारा खाना जो है प्लांट्स में स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है, और ये निकालती है आपकी 4 मोल्स ऑफ गैस O2 भी निकलती है, लेकिन ब्राउन फ्यूम्स निकलते हैं नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के NO2 के। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे आते हैं और एक कंबशन रिएक्शन का एग्जाम्पल आप दे दीजिए, कंबशन रिएक्शन का एग्जाम्पल आप देंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In India census is held regularly every dash year. Bharat में प्रत्येक डैश वर्ष नियमित रूप से जनगणना की जाती है, 12 साल में 10, 8 या फिर 5। अब सेंसस से रिगार्डिंग सारी चीज़ें जो कल ही आई थिंक मैंने आपको बताई थी वो रिकॉल करनी है। पहला सेंसस, पहला सिंक्रोनाइज सेंसस, सेंसस किसके टाइम पे हुआ था, फादर ऑफ इंडियन सेंसस किसको बोलते हैं, लेटेस्ट जो सेंसस हुआ था वो कब हुआ था और प-, पहला इंडिपेंडेंस के बाद कब हुआ था, उसकी थीम क्या थी, अभी जो अगला वाला सेंसस होगा वो सारी चीज़ें रिकॉल करिए। तो अगर हम बात करें इंडियन सेंसस 10 साल में होता है, ठीक है। पहला वाला 1951 में हुआ था, आर सेंसस आर फ्यूचर इसकी थीम थी। अभी तक इंडिपेंडेंट के बाद टोटल 15 हो चुके हैं, लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद 7 हो चुके हैं, ठीक है। 16वां वाला अभी होना था कब, 2021 में होना था, लेकिन कोविड की वजह से नहीं हो पाया, जो कि ट-, टल चुका है। इसके डॉक्टर विवेक जोशी इसमें चेयरमैन रहेंगे और सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी, ठीक है। बाकी इसमें ज़्यादा डीप में हमें नहीं देखना है। फादर ऑफ इंडियन सेंसस बोलते हैं हेनरी वॉल्टर को, हेनरी वॉल्टर को फादर ऑफ इंडियन सेंसस बोलते हैं। पहला सेंसस 1772 में हुआ था, पहला सिंक्रोनाइज सेंसस 1781 में हुआ था। इसके चेयरमैन की अगर बात करें, ये हुआ था रिपन के टाइम पे, इसीलिए रिपन को father of local self government भी बोलते हैं, कुछ और कारणों की वजह से, because, because इन्होंने लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो हमारे पंचायत और जो म्यूनिसिपैलिटीज़ जो अभी हम आज प्रेजेंट डे में देखते हैं उनको लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बोला जाता है, उसके लिए रिपन ने बहुत काम किया था। और ये हुआ था मेयो के टाइम पे, ठीक है। और मेयो को ये रिगार्डिंग याद होना चाहिए कि इसको मारा गया था, मेयो को अंडमान निकोबार में मारा था, ठीक है। और 1781 में अगर बात करें तो 1781 में रिक-, रिपन के टाइम पे हुआ था और सेंसस कमिश्नर यहाँ पे था डब्ल्यू सी प्लोडन। लेकिन फादर ऑफ इंडियन सेंसस किसको बोलते हैं, हेनरी वॉल्टर को बोलते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। How much percentage of oxygen, कुछ पूछा था क्या यहाँ पे मैंने आपसे? हाँ, कंबशन रिएक्शन का बर्निंग ऑफ वुड आप इसमें एग्जाम्पल दे सकते हो, बर्निंग ऑफ वुड, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन पे आते हैं, how much percentage of oxygen is present in the atmosphere. Atmosphere में हमारे वायुमंडल में कितनी, आ, जो ऑक्सीजन है वो प्रेजेंट है, ये आपको बताना है। 10, 21, 79 या फिर 39, बताइए। और स-, शेर अली किल्ड दी मेयो, बिल्कुल 1872, तो 1872 तो लिखा है। Okay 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 okay, sorry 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 sorry, 1872 1881 होगा, बिल्कुल माई बैड। ओके चलिए, तो इस पे आते हैं 21%। और सभी लोग वही सेशन को लाइक वाइक कर देंगे। तो सही आंसर अगर इसकी बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, 21% होता है। अब एटमॉस्फेयर की अगर बात कर लें तो एटमॉस्फेयर होता क्या है?
वायुमंडल वो है जिसकी वजह से जीवन एक तरह से पॉसिबल है। इस वायुमंडल को किसने होल्ड करके रखा है एटमॉस्फेयर को? ग्रेविटी, जो अर्थ की ग्रेविटी उसने उसको होल्ड करके रखा है। एटमॉस्फेयर की अगर बात करें, इस पर डिफरेंट लेयर्स हैं। सबसे पहले हमारी क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फियर है, उसके बाद समताप मंडल स्ट्रेटोस्फियर है, उसके बाद मध्य मंडल मेजोस्फीयर है, उसके बाद आपकी थर्मोस्फीयर है, उसके उसी में आपकी आयनोस्फीयर एंड then आपकी आ जाती है एक्सोस्फीयर, जिसको हम बाह्यमंडल बोलते हैं। इसी थर्मोस्फीयर का आपका पार्ट होता है आयोनोस्फीयर। ट्रोपोस्फियर सबसे जो निचली परत होती है उसको ट्रोपोस्फियर बोलते हैं, एकदम अर्थ के सबसे नज़दीक। यहाँ पे जितने भी वेदर फिनोमेना होते हैं, जितने भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो यहीं पे होती हैं। ऊपर जाने में टेम्परेचर घटता है जिसको लैप्स रेट बोलते हैं। कितना घटता है? एक किलोमीटर जाने पे 6.5 डिग्री सेल्सियस घटता है। स्ट्रेटोस्फीयर की अगर बात करें, और यहीं पे ही हमारी मोस्टली जो गैसेज हैं वो ट्रोपोस्फियर में ही रिसाइड करती हैं, क्योंकि जितनी भी डेंस गैसेज हैं वो यहीं पे रहती हैं, सेटल डाउन कर जाती हैं ड्यू टू ग्रेविटी। समताप मंडल में ऑक्सीजन आपको देखने को मिलती है लगभग 35 किलोमीटर की हाइट के समथिंग। ट्रोपोस्फियर की आप एवरेज हाइट बताएंगे जल्दी से कि इसकी एवरेज हाइट कितनी होती है। यहाँ ऑक्सी ओजोन देखने को मिलती है जो हमें harmful UV rays, ultraviolet rays से प्रोटेक्ट करती है। साथ ही साथ यहीं पे जो हमारे विमान है वो उड़ते हैं, बिकॉज यहाँ पे कोई वेदर फिनोमिना नहीं होता है, कोई हमें यहाँ पे क्लाउड्स देखने को नहीं मिलते। मेजोस्फीयर की अगर और स्ट्रेटोस्फीयर में ऊपर जाने में टेम्परेचर बढ़ता है, मेजोस्फीयर में ऊपर जाने में अगेन टेम्परेचर घटता है, और ये सबसे हमारी ठंडी लेयर होती है, कोल्डेस्ट लेयर होती है, और जो हमारे मेट्योराइट्स होते हैं, जो उल्का पिंड होते हैं, वो यहीं आके ख़त्म हो जाते हैं। थर्मोस्फीयर में आयोनोस्फीयर देखने को मिलती है, और आयोनोस्फीयर से ही हमारी जो रेडियो तरंगे हैं, रेडियो वेव्स, वो रिफ्लेक्ट होकर वापस आती हैं। और एवरेज हाइट ट्रोपोस्फीयर की होती है तेरह किलोमीटर, क्योंकि पोल्स पे कम होती है आठ किलोमीटर, इक्वेटर भूमध्य रेखा पे ज़्यादा होती है, आ, आ, तकरीबन अगर मैं बात करूँ कितना हो जाएगा, एटीन किलोमीटर, ठीक है, अट्ठारह किलोमीटर होती है इक्वेटर पे, तो एवरेज हो जाएगा आपका थर्टीन किलोमीटर। और यहीं पे आपकी मोस्टली गैसेस देखने को मिलती है, और उन गैसेस के अगर रेशियो की बात करें तो सबसे ज़्यादा आपकी nitrogen seventy eight percent, then approximately twenty one percent oxygen, zero point nine percent argon देखने को मिलती है, ठीक है, ये ऑक्सीजन, ये नाइट्रोजन zero point nine percent argon और point zero three six percent होती है आपकी, point zero three six percent होती है कार्बन डाइऑक्साइड। और यहाँ पे मैंने इसकी आपको सीजीएल 2024 के लिए कैसे प्रिपेयर करें वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगा, ठीक है, वो स्क्रैच से हम लोग 2024 के लिए करेंगे चंद्र जी, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें तो मैंने आपको यहाँ पे आपको एटॉमिसिटी भी इसकी बताई थी कि नाइट्रोजन की एटॉमिसिटी यानी कि जिसको परमाणुता बोलते हैं हिंदी में कितनी होती है, दो होती है। ऑक्सीजन की कितनी होगी, दो होगी। क्या होता है एटॉमिसिटी, कितने नंबर ऑफ एटम्स है जल्दी से बताइए। फास्फोरस की एटॉमिसिटी कितनी होती है, सल्फर की एटॉमिसिटी कितनी होती है, और ओजोन की एटॉमिसिटी कितनी होगी, बताइए जल्दी से। तो अगर हम बात करें एटॉमिसिटी की तो फास्फोरस की चार होती है, पी फोर के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। सल्फर की अगर बात करें आठ होती है, एस एट, और ओजोन क्योंकि ओ थ्री होता है तो इसकी एटॉमिसिटी तीन होगी, यानी टोटल नंबर ऑफ कितने एटम्स अटैच्ड हैं उससे, उसको बोलते हैं एटॉमिसिटी। क्लियर है?
अगले क्वेश्चन पे आते हैं, who moved the objective resolution. अच्छा एक चीज़ और कि ये तो हमारे, अ, जो एटमॉस्फेयर है उसका डिस्ट्रीब्यूशन है, जो हमारी अर्थ क्रस्ट है उसमें क्या किस तरह जो हमारे एलिमेंट है सबसे ज़्यादा कौन सा एलिमेंट है, ठीक है, सबसे ज़्यादा कौन सा एलिमेंट है और सबसे ज़्यादा कौन सा मेटल है, ये आपको बताना है जल्दी से। Earth crust, who moved the objective resolution that was later adopted as the preamble of the constitution of India. वस्तुनिष्ठ संकल्प को किसने आगे बढ़ाया जिसके बाद, आ, बाद में भारत के संविधान की प्रस्तावना के रूप में इसको रूपांतरित किया गया? किसने? अंबेडकर जी ने, राजेंद्र प्रसाद जी ने, जवाहरलाल नेहरू या फिर जेबी कृपलानी। तो पहले मैं इसका आंसर बता देता हूँ उसका, ओ सी आल करके मैंने याद करवाया था, ठीक है, ओ सी आल। सबसे ज़्यादा एलिमेंट यहाँ पे ऑक्सीजन देखने को मिलता है अप्रॉक्सीमेटली 47%, और सबसे ज़्यादा अगर मेटल की बात करें तो एल्यूमिनियम जो कि 8% है। सबसे ज़्यादा element oxygen, then silica, then aluminium, लेकिन क्योंकि अगर मेटल की बात होगी तो answer would be aluminium. Who moved the objective resolution, किसने मूव किया था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन? तो जवाहरलाल नेहरू ने किया था। कब मूव किया था ये, ये बताइए, कब इसको एक्सेप्ट किया गया था ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को, ये बताइए, ठीक है। सो अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो संविधान सभा, उम, गठन हुआ था संविधान बनाने के लिए, इसकी पहली मीटिंग हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। फिर 13 दिसंबर 1946 को इन्होंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन उद्देश्य प्रस्ताव लाए और 1946, 13 दिसंबर 1946 और 20 जनवरी नाइन, 22 जनवरी 1947 को इसको अडॉप्ट कर लिया गया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा, ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। और यही बात बाद में जाके हमारा प्रियम्बल बनता है, ठीक है, इसी के जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो प्रियम्बल यानी प्रस्तावना बनते हैं। प्रस्तावना की अगर बात करें तो जब हमारा पूरा संविधान बन गया था ना, उसके बाद प्रियम्बल बना था। प्रियम्बल हमारे संविधान का हिस्सा है, it is a part of constitution. ये केशवानंदा भारती केस 1973 में बोला गया था। इसको संशोधित किया जा सकता है, इसको एक बार संशोधित किया गया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। तीन नए शब्द जोड़े गए, सिस यानी सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटेग्रिटी यानी कि समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, इसको जोड़ा गया। इन तीन शब्दों को जोड़ा गया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट ऑफ 1976, जिसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं। प्रियम्बल को आइडेंटिटी कार्ड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बोला था हमारे एन ए पालखीवाला जी ने। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की अगर बात कर लें तो इसमें इसके टेम्प्रेरी चेयरमैन कौन थे, परमानेंट चेयरमैन कौन थे, आपको बताना चाहिए। तो टेम्प-, जिसके जो टेम्प्रेरी चेयरमैन हमारे बने थे वो बने थे कौन, Sachchidananda Sinha, as a French practice because सबसे सीनियर थे। परमानेंट बने थे राजेंद्र प्रसाद जी। फिर अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर या फिर लीगल एडवाइजर, संवैधानिक सलाहकार कौन था संविधान सभा का, तो ये B N Rao, sir Benegal Narasimha Rao ji थे। और चीफ ड्राफ्ट्समैन की अगर बात करें, सारी चीज़ें आपके नोट्स में लिखी होंगी, बस मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ। चीफ ड्राफ्ट्समैन हमारे एस एन मुखर्जी, ठीक है, चीफ ड्राफ्ट्समैन थे। और सेक्रेटरी की अगर बात करें तो एच वी आर अयंगर हमारे इसके सेक्रेटरी थे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number 8, which of the following dance forms is associated with the state of Arunachal Pradesh? Garba, Bhuiya, Panwadiya, Dhaman, इनमें से कौन सा जो डांस फॉर्म है वो आपका अरुणाचल प्रदेश से संबंधित है, ये आपको बताना है।
तो ऑब्वियस ये बात है, यहाँ पे बुइया सही आंसर होगा। मैंने आपको पूरा बताया था अरुणाचल प्रदेश के डांस कैसे याद करने हैं, मैंने आपको ट्रिक बताई थी एंड द ट्रिक वॉज कि अजी बउआ के पास चलो, है ना, ऐसे मैंने आपको याद करवाया था कि अजी बउआ के पास चलो, ठीक है, और लॉयन एंड पीकॉक डांस देखो चल के, ऐसे करके मैंने आपको याद करवाया था, ठीक है। तो अजी से हो जाएगा आपका आजी लामू, ये डांस है आपका अरुणाचल का, बुइया बउआ से बुइया हो जाएगा, पासी से हो जाएगा पासी कौंकी, ठीक है, पासी कौंकी, पासी कौंकी हो जाएगा, चालो से चालो हो जाएगा। चालो जो है इस डांस को कौन सी ट्राइब परफॉर्म करती है आपको बताना है, और लायन एंड पीकॉक डांस। तो ये सारे आपके एक ट्रिक से याद हो गया एंड आंसर वुड बी। गरबा की अगर बात करें तो गरबा आपका गुजरात का है। पनवाड़िया, विदेशिया, जजिया, झरनी, जाट जाटिन, ये सब कहाँ के हैं? ये आपके हैं बिहार के। धमन की अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश का है आपका धमन, ठीक। नाइन्थ नंबर पे आते हैं, match the industrial plant with its location. Balco, IISCO, NFL और ICF and integral coach factory, इनके रिलेटेड लोकेशन आपको बताना है। लेफ्ट साइड में आपको नेम ऑफ इंडस्ट्रियल प्लांट्स दिए हुए हैं। तो बालको की अगर बात करें जो एल्यूमिनियम कंपनी है, ये इसका है आपका कोरबा छत्तीसगढ़ में, तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। इसको की अगर बात करें बर्नपुर वेस्ट बंगाल में है। एनएफएल की अगर बात करें तो ये आपका है भटिंडा पंजाब में, और आईसीएफ इंटीग्रल कोच फैक्ट्री आपकी चेन्नई में। तो आंसर वुड बी ए का फर्स्ट का सी, then A, then D और देन आपका बी। तो C A D B option number A, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है tenth number, plan revenue expenditure relates to. Plan revenue expenditure किससे रिलेटेड है ये आपको बताना है, फाइव ईयर प्लान या फिर salary and salaries and pensions. तो ये मैंने आपको बताया था कि जो अभी हम करंट में देखते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर, जिसकी चर्चा हम लोगों ने कल करी थी काफ़ी डिटेल में, तो ये जो है ये पहले से नहीं चलता आ रहा था, ये अभी रिसेंट में अडॉप्ट किया गया था, ठीक है, system after the recommendation of Rangarajan committee, ठीक है। उससे पहले ये जो रेवेन्यू और कैपिटल, इसको हम प्लान एक्सपेंडिचर और प्लान नॉन प्लान एक्सपेंडिचर के रूप में जानते थे। प्लान वो होता था जो फाइव ईयर प्लान, यानी जिसको प्लान किया जाता था, जो फाइव ईयर प्लान का हिस्सा होता था, ठीक है। और नॉन प्लान वो होता था, ऑब्वियस सी बात है, जो प्लान नहीं किया जाता था। जो सैलरीज और पेंशन है वो तो गवर्नमेंट का एज यूजुअल जो खर्चा चलता आ रहा था उसी का पार्ट था, इसको प्लान नहीं किया जाता था। प्लान किया जाता था फाइव ईयर प्लान्स को। तो जो प्लान रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है वो फाइव ईयर प्लान का हिस्सा था, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा, ओनली वन। क्लियर है। और कल पूरा एक्सपेंडिचर सारी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। What is the average thickness of the continental crust of the earth? पृथ्वी की महाद्वीपीय परत की औसत मोटाई कितनी है? तीन सौ तीस, पाँच या फिर ढाई किलोमीटर। कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की बात हो रही है, जल्दी से रिकॉल करिए सारी चीज़ें, क्या क्या चीज़ें कि क्रस्ट अर्थ की वॉल्यूम का कितना परसेंट है, फिर हमारी जो मैंटल है वो कितना परसेंट है, कोर कितना परसेंट है, कौन सी डिसकॉन्टिन्यूटी किसको सेपरेट करती है ये रिकॉल करिए, एस्थिनोस्फीयर कहाँ पे है इसको रिकॉल करिए, आउटर कोर और इनर कोर में कौन लिक्विड है कौन सॉलिड है इसको रिकॉल करिए जल्दी से। तो अगर हम यहाँ पे बात करें कॉन्टिनेंटल क्रस्ट की, तो पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं सबसे जो ऊपरी परत होती है उसको हम क्रस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रस्ट। इसमें भी जो हमारी ऊपर वाली होती है अपर क्रस्ट और नीचे वाली होती है लोअर क्रस्ट। अब इसमें जो ऐसे करके आपको ये पहाड़ टाइप देखने को मिलेंगे, प्लेट्यूज देखने को मिलेंगे, ज़मीन देखने को मिलेगी, उसको हम बोलते हैं कॉन्टिनेंटल क्रस्ट। और जहाँ पे आपको इस तरह से पानी देखने, समुद्र देखने को मिलेगा, उसको हम बोलते हैं ओशियनिक क्रस्ट। तो ये मैंने आपको डिफरेंस बताया था कि जो हमारी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट होती है वो थिक होती है लेकिन लाइट होती है, यानी कि ओशनिक क्रस्ट जो है वो थिन होती है और डेंस होती है, थिन होती है और डेंस होती है। इस चीज़ को अपने याद रखना है। तो जो हमारी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है उसकी जो थिकनेस होगी that will be thirty kilometres. जो ओशनिक क्रस्ट होती है उसकी थिकनेस जो है वो कम होती है, अराउंड आप ये मान सकते हो कि फाइव टू टेन किलोमीटर्स के बीच में होती है ओशनिक क्रस्ट की थिकनेस, और डेंस होती है आपकी ओशनिक क्रस्ट। जो हमारी कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है वो बनी होती है ग्रेनाइटिक रॉक की, और ओशनिक जो क्रस्ट है वो बनी होती है बसाल्टिक रॉक की। ये हमने देखा था। फिर हमने देखा था कि जो हमारी लिथोस्फीयर है वो क्या होती है, तो लिथोस्फीयर क्या होती है, पूरा क्रस्ट आप ले लो और मैंटल का जो अपर सॉलिड पार्ट है उसको ले लो, तो ये हमारा मिल के बन जाता है स्थल मंडल, जिसको हम बोलते हैं लिथोस्फीयर, जिसकी जो थिकनेस है तकरीबन 200 किलोमीटर्स है, 200। और इसके नीचे हमारा प्रेजेंट होता है लिथोस्फीयर के जस्ट नीचे will see what, will see आपका एस्थेनोस्फीयर। एस्थेनोस्फीयर आपका सेमी मॉल्टन फॉर्म में होता है, यानी कि सेमी मॉल्टन का मतलब है कि प्लास्टिक फॉर्म में होता है और इस यही आपका लावा या फिर मैग्मा का सोर्स होता है। डिसकॉन्टिन्यूटी की अगर बात करें तो यहाँ पे डिसकॉन्टिन्यूटी की अगर बात करें तो अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट को कौन सेपरेट करता है, कोनराड डिसकॉन्टिन्यूटी। क्रस्ट और मैंटल को जो सेपरेट करता है वो है मोहोस डिसकॉन्टिन्यूटी, और अपर मैंटल और लोअर मैंटल को रेपेट्टी डिसकॉन्टिन्यूटी अलग करती है। मैंटल और कोर को अलग करती है आपकी ग्यूटेनबर्ग डिसकॉन्टिन्यूटी, और आउटर कोर को इनर कोर से अलग करती है लेमैन्स डिसकॉन्टिन्यूटी। कौन सी? लेमैन्स डिसकॉन्टिन्यूटी। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बाकी जितनी भी एक्स्ट्रा चीज़ें बताई आई होप वो चीज़ें आपको पहले से पता होंगी, और नहीं पता थी तो उसको रिवाइज करिए। ट्वेल्थ नंबर पे आते हैं, for how many days is the Hornbill festival held. जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है वो कितने दिन मनाया जाता है? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल आप जानते हैं कहाँ मनाया जाता है, नागालैंड में। ठीक है, ठीक, फेस्टिवल ऑफ हंड्रेड ड्रम्स भी इसको, इसको जानते हैं, ठीक है, फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स। तो ये हॉर्नबिल जो फेस्टिवल है दस दिन मनाया जाता है, starting from the first December, first December से लेके टेंथ दिसंबर तक चलता है और दस दिन मनाया जाता है आपका हॉर्न, हॉर्नबिल फेस्टिवल, ठीक है। थर्टीन नंबर पे आते हैं, Harihar Bukka established an independent state in Karnataka and established the capital city of Vijayanagar on the banks of river dash in thirteen thirty six. तो इन्होंने कब यहाँ पे किस रिवर के बैंक्स में पूरा इसका सेटअप किया था विजयनगर किंगडम का। फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल बोलते हैं, विकी मीना बिल्कुल सही, दिसंबर मंथ, पूजा, अपूर्वा, समिधा, पनाडा, वेंकटेश, राघव, सौजन्य, सभी का सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, तो इसका भी बहुत आ, आ, आसान आंसर है। एक सेकंड रुकिएगा, ये कहाँ पे मनाया जाता है, ये सॉरी एक सेकंड। तो विजयनगर की अगर बात करें तो इसकी कैपिटल कहाँ पे है, इसकी कैपिटल है हम्पी, ठीक है। और ये जो हम्पी है that is on the banks of Tungabhadra river. Tungabhadra किसकी ट्रिब्यूटरी है, कृष्णा की। कृष्णा की ट्रिब्यूटरी कैसे याद करी थी कि भीम तू मौसी को लेके घाट पे जाओ और माल रिसीव कर, है ना। तो भीम से भीम, तू से तुंगभद्रा, मौसी से मूसी, घाट से घाट प्रभा, माल से माल प्रभा। ऑलराइट, तापी, महानदी, बेतवा सब कुछ याद कर चुके हैं, ठीक है। चंबल, सिंध, बेतवा, केन किसकी ट्रिब्यूटरी है, यमुना की ट्रिब्यूटरी है। यमुना किसकी ट्रिब्यूटरी, गंगा की tributary, right bank tributary. Yamuna कहाँ से निकलती है, बंदरपुंज से निकलती है। कहाँ मिलती है, प्रयागराज में मिलती है। और चंबल, सिंध, बेतवा, केन इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। बात अगर करें चंबल, वो कहाँ से निकलती है, मऊ प्लाटी से। तापी वेस्ट में फ्लो होती है, पश्चिम की ओर बहने वाली भ्रंश घाटी रिफ्ट वैली में फ्लो होती है, ठीक है। महानदी में सबसे लॉन्गेस्ट आपका डैम बना हुआ है हीराकुद डैम उड़ीसा में। Identify the organism that is not a pseudocoelomate. उस जी, जीव की पहचान कीजिए जो स्यूडोसिलोमेट नहीं है। अब ये सीलोमेट क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया what is coelomate. Coelomate वो होता है जिसमें सीलोम होता है, जिसमें नहीं होता उसको असीलोमेट बोलते हैं। सीलोम क्या होता है, एक कैविटी होती है, खोखला मतलब कैविटी आप बोल सकते हो। स्यूडो का मतलब है कि फॉल्स, फॉल्स कैविटी है, यानी कि दिख तो रही है लेकिन एक्चुअल में वो कैविटी नहीं है, तो उसको बोलते हैं स्यूडोसिलोमेट। नहीं है कौन सा स्यूडोसिलोमेट। अब स्यूडोसिलोमेट होता कौन है, ये होता है निमेटोड्स जो होते हैं ना, उनको सीडोसिलोमेट्स बोलते हैं। निमेटोड्स और कोई नहीं बल्कि एस्चेलमेंथिस ही होते हैं। एस्चेलमेंथिस ही हमारे सीडोसिलो निमेटोड्स कहलाते हैं और उन्हीं को हम सीडोसिलोमेट बोलते हैं। तो जो हमारे स्कॉर्पियंस होते हैं, ये तो अभी देख के आए किस किंगडम से, किस फाइलम से बिलोंग करते हैं, ऑर्थोपोडा फाइलम से बिलोंग करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है इनमें तो सिलोम होता है और ये स्कॉर्पियन जो है ऑर्थोपोडा कैटेगरी से आते हैं। बाकी जो हमारे हैं साइक्लो सॉरी साइक्लोस्टोमा, एस्कैरियस, वुचेरिया, ये तीनों बिलोंग करते हैं निमेटोड्स कैटेगरी से। क्लियर है। अब इससे साइक्लोस्टोमाटा आप रिकॉल कर सकते हैं, जो मैंने आपको एक फाइलम बताया होगा साइक्लोस्टोमाटा, जो साइक्लोस्टोमा, ठीक है, साइक्लो स्टोमा है I think, Cyclostomata एक बार देख लेना, साइक्लोस्टोमा, ठीक है। ये होते हैं आपके जॉलेस वर्टिब्रेट्स। इनको क्या बोलते हैं? जॉलेस वर्टिब्रेट्स बोलते हैं इनको, ठीक है। निमाटोड्स को हम रिंग वॉर्म के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? रिंग वॉर्म के नाम से। जो आपके निमाटोड्स होते हैं इनकी सिलेंड्रिकल बॉडी होती है। किस फॉर्म में होती है? सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The next question is 15 number, which of the following led English company in the battle of Plassey? निम्नलिखित में से किसने प्लासी के युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी कंपनी का नेतृत्व किया था? हडसन, डलहौजी, क्लाइव या फिर Hasting? Again a very easy question. Battle of Plassey 1757 में हुआ था। रिकॉल करिए क्यों हुआ था, ठीक है, और इसके आफ्टर मैथ क्या थे। फिर बैटल ऑफ बक्सर के बारे में याद करिए। तो प्लासी की अगर बात करें हुआ क्यों था, because यहाँ पे एक हुई थी ब्लैक होल ट्रेजिडी, ठीक है। ऐसा अंग्रेजों का कहना है कि उन, अ, सिराजुद्दौला ने काल कोठरी में बंद कर दिया था काफ़ी सारे अंग्रेजों को और जिनकी डेथ हो गई थी। तो फिर क्लाइव ने लीड किया था बैटल ऑफ प्लासी को। मीर जाफर जो कि कमांडर था सिराजुद्दौला को, उसको अपने साइड में लिया, ठीक है, और ये लालच दिया कि तुमको हम राजगद्दी देंगे, और इसने छल कपट किया सिराजुद्दौला के साथ। सिराजुद्दौला की हुई हार, अंग्रेजों की हुई जीत, ठीक। अब हुआ क्या, इसके बाद हुआ था आपका बैटल ऑफ बक्सर। अब मैं ज़्यादा यहाँ पे सामान नहीं बांध रहा हूँ कि कैसे क्या क्या हुआ, वो सारा कुछ हम लोग देख चुके हैं। तो बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में हुआ, 1764 में, जिसमें कि हेक्टर मुनरो ने लीड किया फोर्सेस को, और इस समय आपका वंसी टाट था, एक सेकेंड, वंसी टाट इस समय हुआ करता था आपका गवर्नर जनरल। और बैटल ऑफ बक्सर आपको ये पता है किसके बीच में लड़ा गया था, एक तो शुजाउद्दौला था, एक शाह आलम सेकंड था, और मीर कासिम था, मीर जाफर का दामाद। इन तीनों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, लेकिन वो तीनों हार गए और बक्सर में अंग्रेजों की फिर से जीत हुई। और इसका आफ्टर मैथ बहुत इंपॉर्टेंट है। 1765 में एक संधि, एक ट्रीटी साइन होती है जिसको हम किस नाम से जानते हैं, जरा वो बताइए, क्या ट्रीटी है वो। और यहीं से डुअल गवर्नमेंट स्टार्ट होती है। तो रॉबर्ट क्लाइव को द्वैध शासन का जनक कहा जाता है, डुअल गवर्नमेंट, ठीक है, in Bengal, dual, dual government in Bengal इसने स्टार्ट की, जिसको एंड किया, एंड किया वॉरेन हेस्टिंग ने। डुअल गवर्नमेंट इन बंगाल को एंड किया वॉरेन हेस्टिंग ने। 1765 में हुई इलाहाबाद की ट्रीटी, ठीक है, इलाहाबाद ट्रीटी साइन हुई। अगले क्वेश्चन पे आते हैं sixteenth, which of the following combinations of ruler and predecessor is correct with respect to the Delhi Sultanate. तो यहाँ पे कौन सा कॉम्बिनेशन सही है जहाँ पे पहले रूलर का नाम लिखा और फिर प्रीडिसेसर यानी उससे पहले जो आया था उसका नाम।
यानी यहाँ पे रूलर और उससे पहले जो आया था। तो ऑब्वियस ही बात है मोहम्मद बिन तुगलक बाद में आया था और गयासुद्दीन तुगलक पहले आया था, तो ये हो नहीं सकता है। ठीक, बात अगर करें मोहम्मद बिन तुगलक नहीं, ये भी आपका गलत है बिकॉज फिरोज शाह तुगलक, आ, फिरोज शाह तुगलक आपका बाद में आया था ना कि पहले आया था, तो ये भी इस वजह से गलत हो जाएगा। ये वाला यहाँ पे सही होगा बिकॉज अला अलाउद्दीन खिलजी के पहले जलालुद्दीन खिलजी था। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जो करंट है और उसके पहले जो आया था उसको यहाँ पे आगे होना चाहिए। तो जलालुद्दीन खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना करी थी, कब करी थी ये जरा कमेंट में बताइए कब करी थी, और यहाँ से पूरा जो दिल्ली सल्तनत है उसकी सारी डायनेस्टीज़ और उसने कब से कब तक रूल किया था ये आपको याद होना चाहिए। तो 1206 से लेके 1290 तक ही मैंने आपको बताया होगा स्लेव डायनेस्टी, जिसको मामलुक वंश के नाम से भी जानते हैं, उसने लीड, उसने रूल किया। कुतुबुद्दीन ऐबक इसका संस्थापक था। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद इल्तुतमिश, उसके बाद बेटी उसकी रजिया, और उसके बाद जो है मोस्टली बलबन ने रूल किया। इसके बाद आ जाती है खिलजी डायनेस्टी। खिलजी ने अगर बात करें 1290 से लेकर 1320 तक शासन किया किसने, खिलजी ने, ठीक है, खिलजी ने। इसके बाद 1320 से लेकर 1320 से लेकर 1414 एडी तक रूल किया तुगलक्स ने, ठीक है, तुगलक्स ने। और फिर 1414 एडी से लेकर 1451 एडी तक रूल किया सैयद्स ने, ठीक है, सैयद्स ने। और उसके बाद 1451 से लेकर 1526 एडी तक रूल किया लोदी डायनेस्टी ने, जिसमें कि आखिरी रूलर था इब्राहिम लोदी। और इब्राहिम लोदी को हराया किसने, बाबर ने 1526 में first battle of Plassey, Plassey के पहले युद्ध में, सॉरी प्लासी बोल रहा हूँ, पानीपत के पहले युद्ध में 1526 में, और बाबर की जीत हुई और वहाँ से आपका मुगल वंश स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following does not receive the Padma Vibhushan award in 2023? किसने इसमें पद्म विभूषण अवार्ड रिसीव नहीं किया? ऑप्शन है श्रीनिवास वर्धन, बालकृष्ण दोषी, पीसी महालनोबिस या फिर मुलायम सिंह यादव। तो आंसर ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे पीसी महालनोबिस होगा। 2023 में तो उनको नहीं मिला है, है ना। इन किसको मिला है? ये मिला है दिलीप महालनोबिस को। तो पीसी महालनोबिस से कंफ्यूज नहीं करना है। पीसी महालनोबिस से आपको क्या क्या रिकॉल आना चाहिए? पीसी महालनोबिस से Indian Statistical Institute Calcutta, 29 जून इनका बर्थडे, जिसको हम स्टैटिस्टिक्स डे के रूप में, सांख्यिकी दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इनसे याद आना चाहिए आपका सेकंड फाइव ईयर प्लान जो इनके ही मॉडल पे बेस्ड था। ठीक है, तो अगर हम बात करें बालकृष्ण दोषी जी को मिला पोस्टथुमस, यानी कि इनकी डेथ के बाद, तो ये आर्किटेक्चर्स, ठीक है। श्री जाकिर हुसैन आर्ट, आप ये बताइए किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड हैं आपके? S M Krishna public affairs, Dilip Mahalanobis medicine, Srinivas Vardhan science and engineering, Mulayam Singh Yadav public affairs. और जाकिर हुसैन को मिला है तबला में, ठीक है। किसके बेटे हैं ये बताइए, जिनका नाम ए से स्टार्ट होता है। तो आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इनको नहीं मिला है। और ये बेटे हैं अल्लाह रखा के, ठीक है।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The CAG is a dash. तो कैग सिंगल मेंबर बॉडी है, टू मेंबर बॉडी है, थ्री मेंबर बॉडी है, फिर सिक्स मेंबर बॉडी है। कितने मेंबर्स की बॉडी है कैग, ये आपको बताना है। कैग यानी controller and auditor general of India. तो कैग से आपको रिकॉल करना है इसका आर्टिकल कौन सा है, इससे आपको रिकॉल करना है इसको हम किस और नाम से जानते हैं, इसका रिमूवल कैसे होता है, ठीक है। तो आर्टिकल की अगर बात करें, आर्टिकल 148 अनुच्छेद 148 बात करता है इसकी। He is known as the guardian of public purse, इसको हम बोलते हैं guardian of public purse. Public purse का ये गार्जियन है। जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है उसमें कितना पैसा आया गया, ये सारी चीज़ें कैग का देखने का काम होता है। रिमूवल की अगर बात करें तो रिमूवल वैसे ही होता है जैसे कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेस का होता है, ठीक है। अपॉइंटमेंट तो इसकी प्रेसिडेंट जी करते हैं और रिमूवल वैसे ही होता है जैसे कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जज का होता है। कैसे होता है? हटाता प्रेसिडेंट है लेकिन उसका पूरा रिमूवल का प्रोसीजर चलता है पार्लियामेंट में। स्पेशल मेजॉरिटी से यानी विशेष बहुमत से इसको हटाया जाता है, ठीक। और ये हमारी एक सिंगल मेंबर बॉडी है। जैसे हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में देखते हैं कि एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो अदर इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं। फाइनेंस कमीशन में हम देखते हैं एक चेयरमैन होता है और चार अदर मेंबर्स होते हैं। लेकिन इसमें कैग में ऐसा कुछ नहीं होता, सिर्फ एक सिंगल मेंबर मेंबर्ड बॉडी है। इसको कोई भी पार्लियामेंट में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता है, कोई भी रिपोर्ट वगैरह होगी, मतलब कुछ भी अगर बोलना होगा तो खुद ही जाके बोलेगा, ठीक है। लेकिन इसको कोई रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, ये चीज़ आप याद रखिएगा, ठीक है। और कुछ और कुछ और चीज़ ये एक याद रखना कि he is the head of head of Indian audit and account department. पहले हमारे कैग कौन थे? पहले हमारे कैग थे वी नरहरि राव। करंट में कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू है, ठीक है, जीसी मुर्मू, ठीक है, वी नरहरि राव। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और, और एक चीज़, अच्छा ये बताइए कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं उनको किन दो ग्राउंड्स में हटाया जा सकता है। अगला question nineteenth number, which of the following pairs of musicians and their instrument is correct, sorry incorrect, कौन सा गलत है ये आपको पूछा गया है। तो अगर हम बात करें, आ, अभी हमने देखा, सॉरी अभी तो नहीं देखा है, राम नारायण जी सारंगी बजाते थे, उस्ताद विलायत खान सितार विलायत खान और इमरात खान, दो हम लोगों ने याद किए, विलायत खान और इमरात खान सितार से आपके संबंधित है। बिस्मिल्लाह खान सभी लोग जानते हैं, सहनाई और बिस्मिल्लाह खान के रिगार्डिंग हमने याद किया है। इनको भारत के जो top three civilian highest civilian award है, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, तीनों मिल रखे हैं, ठीक है, सहनाई से संबंधित। और के वैद्यनाथ आपके सितार से रिलेटेड नहीं है, ये आपके वायलिन से रिलेटेड हैं, तो ये आपका गलत है, K Vaidyanath is related to violin, ठीक। और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को हम हटा सकते हैं दो ग्राउंड्स पे, दो, दो ग्राउंड से, प्रूव्ड मिसबिहेवियर और incapacity, incapacity, proved misbehaviour and incapacity. And the last question of this set is world's first living heritage university. World की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का आपको नाम बताना है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो ये यूनिवर्सिटी वो है जिसको हमारे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने सेटअप किया था। रविंद्रनाथ टैगोर जी से आपको याद आना चाहिए Gitanjali, first Nobel prize for India 1913।
और इनसे याद आना चाहिए जन गण मन, जो कि हमारा नेशनल एंथम है, इसको कंपोज किया। हमार सोनार बांग्ला को इन्होंने कंपोज किया। और फर्स्ट लिविंग हेरिटेज जो है इन्होंने सेट यूनिवर्सिटी इन्होंने सेटअप की थी 1921 में, जिसको बोला जाता है विश्व भारती, ठीक है, विश्व भारती यूनिवर्सिटी, ठीक। तो यहाँ पे हमारे ख़त्म होते हैं lecture नंबर इलेवेंथ के 20 क्वेश्चंस। अब ये बताइए कि आपने कितना इसमें स्कोर किया, किसने कितना। फिर हम बढ़ते हैं lecture नंबर ट्वेल्थ की ओर। Lecture नंबर ट्वेल्थ की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। और थोड़ा सा आप लोगों को एनर्जी लेवल मुझे पता है डाउन लगता होगा, है ना, तो काफ़ी सारे कारण हैं। एक कारण तो आप जानते ही हैं, बाकी थोड़ा सा काम भी हो जाता है, है ना, तो इसलिए थोड़ा एनर्जी लेवल डाउन हो जाती है। बट मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि एनर्जी लेवल मेंटेन करके रखूँ। बिल्कुल सही है Vinay Kushwaha. Wangala equals to hundred drums, बिल्कुल सही है अर्नब पाल। तो क्वेश्चन मार्क क्यों क्यों लगा रहे हो उसमें? Wangala is known as the festival of hundred drums. 17 Jabaz Shindabad, okay. First timer attending, okay Vinay. 18 Samita. Start करें lecture नंबर ट्वेल्थ। हम्म, चलो तो lecture नंबर ट्वेल्थ स्टार्ट करते हैं। And the first question is this, as it, uh, as the river enters the plain it twist and turns. चलो अभी करते हैं, ठीक है, स्टार्ट। चलो तो as the river enters the plain it twist and turns forming large bends known as dash. जैसे ही नदी मैदान में प्रवेश करती है यह मुड़ जाती है और बड़े मोड़ बनाती है, जिसे डैश के रूप में जाना जाता है। मियांडर्स, फ्लड प्लेन्स, ऑक्सबो या फिर लेवीज के नाम से जानते हैं। जब रिवर एंटर करती है तो मटक मटक के चलती है, ठीक है, ठुमके मार मार के चलती है, इसको हम बोलते हैं रिवर मियांडरिंग। रिवर मियांडरिंग इसलिए करती है because उसको ग्रेडियंट स्लोप उतना मिल नहीं पाता है, ठीक है, क्लियर। और मियांडरिंग, मियांडर से हमारे बनते हैं ऑक्सबो लेक, ठीक है, मैंने आपको बताया होगा ये डिपोजिशनल फीचर्स हैं। लेवीज भी हमारे डिपोजिशनल फीचर लैंडफॉर्म्स हैं रिवर के, ठीक है। ऑक्सबो भी डिपोजिशनल है, फ्लड प्लेन्स भी डिपोजिशनल है। अभी जिसको नहीं समझ में आ रहा क्या डिपोजिशनल है तो I think आपने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हम लोग देख चुके हैं। बाकी इरोजनल लैंडफॉर्म की अगर बात करेंगे रिवर्स की तो हमारी वैलीज हो जाएंगी, गॉजेस हो जाएंगे, कैनियंस हो जाएंगे, रिवर टेरेसेस हो जाएंगे, ये सब क्या है, इरोजनल लैंडफॉर्म्स है रिवर्स के। बाकी जो हमारे डिफरेंट और एजेंट्स होते हैं, ग्लेशियर, विंड और जो हमारा वेव, इन सब के हमने डिपोजिशनल और इरोजनल लैंडफॉर्म सब कुछ देख रखे हैं, ठीक है। Second number question, how does H C L help in facilitating the action of pepsin. Pepsin की क्रिया को सुविधाजनक बनाने में हाइड्रोक्लोरिक एसिड कैसे मदद करता है? एच सी एल कैसे मदद करता है? तो पूरा डाइजेशन हम जल्दी से रिवाइज करते हैं। अब आपको करना है आंख बंद। क्या करना है आपको? आंख बंद करनी है और जल्दी से हम पूरा खाना रखते हैं मुंह में और जल्दी से जो है खाने को मुंह से रख के सीधे ठीक है, तो मुंह में रखिए खाने को, और मुंह से हमारे सबसे पहले क्या निकलेगा? सलाइवा निकलेगा, जिसमें कि एंजाइम्स होंगे सैलिवरी एमाइलेज। सैलिवरी ग्लैंड्स होते हैं नीचे टंग के नीचे, वहाँ से सलाइवा निकलता है, उसमें सैलिवरी एमाइलेज होते हैं। वो पहले कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल में ब्रेक करता है। वो जो कॉम्प्लेक्स फूड सिंपल में ब्रेक हुआ वो फिर ईसोफेगस के थ्रू, फूड पाइप के थ्रू डायरेक्ट लैंड कहाँ पे करेगा? लैंड वो किया पेट पे। करवा दिया सभी ने लैंडिंग, बताओ सभी ने लैंडिंग करवा दी ना। अब वो जब लैंड करेगा तो वहाँ पे जल्दी से एच सी एल निकलेगा। क्यों निकलेगा? Because उस वहाँ पे पेप्सिन नामक एक एंजाइम है जिसको प्रोटीन को थोड़ा सा ब्रेक करना होता है अमीनो एसिड्स पे, तो उसको काम करना होता है। और अगर उसको काम करना है तो मीडियम यानी कि उधर आसपास का माहौल अम्लीय यानी एसिडिक होना चाहिए, उसके लिए एच सी एल जल्दी से निकल जाता है। अब एच सी एल एक स्ट्रॉन्ग एसिड है जिसका पी एच वैल्यू तकरीबन 1.6 होता है। आप समझ सकते हैं 1.6 एक बहुत भयंकर एसिडिक पी एच वैल्यू हो जाती है। तो हमारा एक, एक सॉफ्ट सा एक जो हमारा स्टमक है उसको काफ़ी खतरा पहुंच सकता है, तो इसलिए वहाँ पे एक म्यूकस मेम्ब्रेन होती है जिसको प्रोटेक्ट करती है डेलिकेट लाइनिंग ऑफ स्टमक को। अब ये खाने में, पेट में जो होना था हो चुका, जो होना था हो चुका। अब यहाँ पे स्फिंक्टर मसल नामक एक मसल होती है जो खाने, एक गेट होता है जो इस खाने को अब पास ऑन कर देगा छोटी आंत की तरफ, स्मॉल इंटेस्टाइन, जहाँ पे हमारा मेजर डाइजेशन होता है खाने का। मेजर डाइजेशन कहाँ होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत। छोटी आंत की लंबाई तकरीबन 7 से 8 मीटर होती है और यहाँ पे आपका डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स आते हैं, किसके द्वारा? लिवर और पैनक्रियाज के द्वारा। लिवर एक एंजाइम देता है जिसको हम बोलते हैं बाइल जूस, जो कि गॉल ब्लैडर में वो स्टोर करके रखता है पित्त की थैली में। ये बाइल जूस क्या करता है? ये बाइल जूस करता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स, ठीक है, फैट को इमल्सिफाई करेगा। फिर अगर हम बात करें फर्दर, जो हमारा पैनक्रियाज हैं, अग्नाशय हैं, वो पैनक्रियाटिक जूस को रिलीज़ करेंगे। उन पैनक्रियाटिक जूस में डिफरेंट तरह के एंजाइम होंगे। एक होगा ट्रिप्सिन, पेप्सिन का भाई ट्रिप्सिन। पेप्सिन एसिडिक मीडियम में काम करता है, ट्रिप्सिन बेसिक मीडियम में काम करता है। दोनों में बस यही अंतर है, समानता दोनों में ये है कि दोनों ही प्रोटीन को अमीनो एसिड में ब्रेक करते हैं। और लाइपेज उसी में एक और एंजाइम मिलता है पैनक्रियाटिक जूस में, जो वो जो इमल्सिफाइड फैट है ना उसको और ब्रेक कर देता है, छोटे छोटे फैटी एसिड्स में ब्रेक कर देता है। अब ये खाने में का मेजर डाइजेशन हो चुका है यहाँ पे। यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन में फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस देखने को मिलेंगे जिनको विली बोलते हैं। ये सरफेस एरिया को इंक्रीज करते हैं फूड एब्जॉर्प्शन के। तुमने कभी देखा है एक आ, क्या बोलते हैं उनको, जो स्टूडियो वगैरह तुमने देखे होंगे टीचर्स के, उनमें अकाउस्टिक फोम लगा होता है, ठीक है। तो वो सिंपल फोम क्यों नहीं लगा देते हैं, अकाउस्टिक क्यों लगाते हैं? Because वहाँ पे आप देखो अजीब टाइप का शेप होता है, वो सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है साउंड के एब्जॉर्प्शन के लिए। उसी तरह जो हमारे विली होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, वो फूड एब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया को इंक्रीज करते हैं और फूड एब्जॉर्ब हो जाता है। कैपिलरीज होती हैं जिसके थ्रू वो सब चला जाता है। अब ये खाना लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा। लार्ज इंटेस्टाइन स्मॉल इंटेस्टाइन से बड़ी तो होती है लेकिन लंबी नहीं होती। लंबी तो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन होगी, साइज़ में बड़ी होती है लेकिन बस एक से दो मीटर की लंबाई होती है और सात से आठ मीटर स्मॉल इंटेस्टाइन होती है। जो थोड़ा बहुत बचा है फूड का, जैसे थोड़ा आ, जैसे कि वाटर का एब्जॉर्प्शन, वो लार्ज इंटेस्टाइन में हो जाएगा और उसके बाद एनस से हमारा खाना निकल गया। ये पूरा हमारा डाइजेशन हो गया। पूरा डाइजेशन हमने मात्र पाँच मिनट में रिवाइज कर लिया। पाँच मिनट में पूरा डाइजेशन रिवाइज हो गया। अब वही मैं अगर बना बना के करता तो फिर वो पंद्रह मिनट लेता, ठीक। तो यहाँ पे H C L creates an alkaline, बिल्कुल गलत। एच सी एल कुछ ब्रेक नहीं करता। H C L acid creates an acidic medium which facilitate the action of the enzyme pepsin, ठीक है, option number C. And I think ये चीज़ें आपको रट गई होंगी, सेल हो गया, टिश्यू हो गया, डाइजेशन हो गया, ये मैंने आपको रटवा दिया है ना जाने कितनी बार। अब यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना है केमिकल फॉर्मूला क्लोरोफॉर्म का, कि क्लोरोफॉर्म का फॉर्मूला क्या होता है। ऑप्शंस आपके सामने है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, C H C L three chloroform. Willy we are, इस विली की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये विली होता है। बाकी जो आप लोग विली, ये विली विली लिख रहे हो, ये एक साइक्लोन का नाम, मतलब ऑस्ट्रेलिया में साइक्लोन्स को विली विली के नाम से जाना जाता है। जिस तरह टाइफून के नाम से जाना जाता है साउथ चाइना सी में, हरिकेन के नाम से जाना जाता है अटलांटिक ओशन में, साइक्लोन के नाम से हमारे इंडियन ओशन में, उसी तरह से विली विली ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। अकॉर्डिंग टू द सेंसस 2011 का सेंसस मेल लिटरेसी रेट कितना है इंडिया में, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। सबका सही है, रुचि, आकाश, सतीश। हाँ मैं वही रिकॉल कर रही थी, विली विली, हम्म, वो विली विली आपका साइक्लोन है, ठीक है। और ये जो विली मैं बात करता डाइजेशन में, वो आपके फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो कितना मेल लिटरेसी रेट इंडिया में, 82.14। लिटरेसी रेट की अगर बात करें ओवरऑल तो वो 74.04% है, उसमें से मेल का 82.14 है और फीमेल की अगर बात करें तो 65.46 है ये फीमेल का लिटरेसी रेट, ठीक। डिफरेंस पूछ लिया था स्टेनो के एग्जाम में जो पुराना हुआ था, डिफरेंस आप निकालिए 16.68% निकल के आएगा। हाईएस्ट लिटरेसी रेट की अगर बात करें, आप बताने की जरूरत नहीं, केरल की है, लोवेस्ट बिहार की है। केरल की कितनी 94% है। और अगर यूटी की बात करें, किस केंद्र शासित प्रदेश की सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है, वो है हमारी लक्षद्वीप, 92% है। सबसे कम किसकी है, बिहार की है स्टेट के मामले में तकरीबन 61.8%। और यूटी की अगर बात करें तो if I am not wrong Andaman Nicobar, ठीक है। और, और क्या आपको याद होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट के अगर टर्म से पूछ ले तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लिटरेट डिस्ट्रिक्ट जो है ना वो मिजोरम की सेरछिप डिस्ट्रिक्ट है, और सबसे लीस्ट लिटरेट डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो अलीराजपुर है मध्य प्रदेश की। सिक्स नंबर पे आते हैं, Kuchipudi classical dance is accompanied with which type of music. Kuchipudi शास्त्रीय नृत्य किस प्रकार के संगीत के साथ होता है, कजरी, हिंदुस्तानी म्यूजिक, चैती या फिर कर्नाटिक म्यूजिक।
तो अगर हम बात करें जो कुचिपुड़ी है वो किस स्टेट से बिलोंग करता है? आंध्रा से बिलोंग करता है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कार्नाटिक म्यूजिक से बिलोंग करते करेगा, जो हमारा कथक कथकली सारे कार्नाटिक म्यूजिक से ही बिलोंग करते हैं। फादर ऑफ कार्नाटिक म्यूजिक किसको बोलते हैं जल्दी से बताइए। Father of Carnatic music music. Kajri की अगर बात करें यूपी और बिहार में कजरी से वो किया जाता है। और चैती जो है, चैती यह होता है आपका उड़ीसा में, ठीक है। चैती घोड़ा नाम से होता है, ये आपका उड़ीसा में होता है, ठीक है। और अगर बात करें फादर तो ये बोले जाते हैं पुरंदर दास, ठीक है। पुरंदर दास जी को हम बोलते हैं फादर ऑफ कार्नाटिक म्यूजिक। ऐसे याद कर सकते हो, बंदर टाइप थोड़ा सा साउंड कर रहा है इनका नाम, तो बंदर कार्नाटिक म्यूजिक, ऐसा कुछ आप रिकॉर्ड याद कर लो, रिलेट कर लो तो आपको भूलोगे नहीं, ठीक है। सेवेंथ नंबर पे आते हैं, it is the duty of every citizen to uphold and protect the dash unity and integrity of India. Bharat की डैश एकता और अखंडता को बनाए रखना और उसकी रक्षा करना प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है। अब ये गैप को फिल करना है, ये एक तरह की हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है, मौलिक कर्तव्य है। कौन से नंबर की फंडामेंटल ड्यूटी है ये आपको बताना है। फंडामेंटल ड्यूटी से मुझे बताने की ज़रूरत ना होनी चाहिए, खट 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 तुरंत सारी चीज़ें रिकॉल होनी चाहिए, ठीक है। तो अब इसका आंसर क्या होगा? सॉवरेनिटी, ठीक है। और ये कौन से नंबर की फंडामेंटल ड्यूटी है? थर्ड नंबर की फंडामेंटल ड्यूटी है जो बोलती है to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. ये थर्ड नंबर की। पहली क्या है? To abide by the constitution and respect its ideals and institutions, national flag, national anthem, इनकी रिस्पेक्ट करनी है। दूसरी क्या है? To cherish and follow the noble ideals that inspired our freedom fighters और which inspired our national struggle for freedom, ठीक है। सेकंड फंडामेंटल ड्यूटी थी। थर्ड ही हमने देख ली। फोर्थ की अगर बात करें तो फोर्थ क्या थी? अपनी कंट्री को डिफेंड करना और नेशनल सर्विस देनी है जब भी ज़रूरत पड़े कंट्री को, ठीक है। ये चीज़ क्लियर है, सारी आपको याद होनी चाहिए एक से लेकर ग्यारह तक। एट्थ नंबर पे आते हैं, at present G T road extends from dash in India. कहाँ से कहाँ एक्सटेंड करती है इंडिया में जो जी टी रोड है? तो जी टी रोड की अगर बात करें इंडिया में ये अमृतसर से कोलकाता तक है। जी टी रोड किसने बनवाई थी? शेर शाह सूरी ने बनवाई थी। शेर शाह सूरी की अगर बात करें तो सासाराम बिहार में इसका क्या है? मौसोलियम है, यानी समाधि स्थल है। और इसने दो बैटल लड़े थे किसके साथ? हुमायूं के साथ, दोनों में उसको हराया था। एक तो था बैटल ऑफ चौसा और बैटल ऑफ कन्नौज। कब हुआ था आप कमेंट में बताएंगे। बैटल ऑफ चौसा कब हुआ था और बैटल ऑफ कन्नौज कब हुआ था? तो बैटल ऑफ चौसा की अगर बात करें 1539 और कन्नौज 1540। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ninth. Ninth number question, productivity of an ecosystem is composed of which of the following. एक पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता निम्नलिखित में से किससे बनी होती है? प्रोडक्टिविटी ऑफ एन इकोसिस्टम, मैंने सारा कुछ आपको एक्सप्लेन किया था कि what is productivity, क्या प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है, क्या सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी होती है, कितने टाइप्स की प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है। रिकॉल करिए जल्दी से।
तो अगर हम बात करें प्रोडक्टिविटी की तो दो तरह की होती है। एक तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है, जो फर्दर दो कैटेगरी पहले होती क्या प्राइमरी प्रोडक्टिविटी? तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है कि कितना ऑर्गेनिक मैटर, कितना ऑर्गेनिक मैटर या फिर बायोमास प्रोड्यूस हुआ है per unit area by the plants during photosynthesis. हमारे जो फोटो प्लांट है फोटोसिंथेसिस करते हैं। अब फोटोसिंथेसिस प्लांट करते हैं ना सिर्फ टेरेस्ट्रियल प्लांट बल्कि पिछले लेक्चर में देखा था जो समुद्र में प्लांट होते हैं उनको क्या बोलते हैं, जल्दी से बताओ, वो भी फोटोसिंथेसिस करते हैं, ठीक है। तो वो जितना एक तरह से लाइट एनर्जी को लेते हैं फोटोसिंथेसिस में होता क्या प्रकाश संश्लेषण में लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, लाइट और हीट एनर्जी। तो एक तरह से फिक्सेशन करते हैं सोलर एनर्जी, एनर्जी का उस, और उनको हम बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स, ठीक है, फाइटोप्लैंक्टन्स कल हम लोगों ने देखा, देखा था। और डीप ड्वेलिंग सी ऑर्गेनिज्म किनको बोलते हैं बताइए जल्दी से, जो कल हम लोगों ने देखा डीप ड्वेलिंग जो हमारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं जू प्लैंक्टन्स, ठीक है, जू प्लैंक्टन। तो जितना भी एनर्जी इन्होंने ज-, कंज्यूम किया फोटोसिंथेसिस के थ्रू बनाया, ठीक है, उसी को बोलते हैं primary productivity, amount of organic matter और biomass produced per unit area by plants, ठीक है, ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस। अब प्राइमरी प्रोडक्टिविटी फर्दर दो कैटेगरी में इसको, अ, डिवाइड करते हैं, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और दूसरा होता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। जो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होता है it is the rate of production of organic matter, और अगर इस जीपीपी में ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में अगर हम घटा दें किस चीज़ को, rate of energy loss due to metabolism, rate of energy loss due to metabolism. जैसे फॉर एग्जांपल जब हम खाना खाते हैं तो भाई खाना ऊपर से नीचे जा रहा है, स्फिंक्टर मसल खुल रही हैं, खाना स्मॉल इंटेस्टाइन अपने आप हो रहा है क्या? नहीं, एनर्जी लग रही है। कोई भी काम करते हैं उसके लिए एनर्जी लगती है। तो जो खाना बना रहे हैं प्लांट्स भी उसके लिए एनर्जी लग रही होगी, यानी कि कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस हो रही होगी खाना बनाने में भी, और जब उसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमें मिलता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। और इन प्लांट्स को हम खाएँगे, इन प्लांट्स को हम खाएँगे और वो फिर हमारे रूप में जितना प्रोडक्टिविटी प्रोड्यूस होगा उसको बोलते हैं सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी, यानी कि rate of production of new organic, of new organic matter by the consumers. ये क्या है? प्रोड्यूसर्स, जो अमाउंट ऑफ एनर्जी एक तरह से प्रोड्यूसर्स एक तरह से जो प्रोडक्टिविटी वो कर रहे हैं, और जो कंज्यूमर्स कर रहे हैं उसको सेकेंडरी प्राइमरी, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। तो productivity of an ecosystem consist of net and gross primary productivity, option number A. अगले क्वेश्चन पे आते हैं tenth. For the first time the objective of self reliance was incorporated in the dash five year plan. पहली बार आत्मनिर्भरता के उद्देश्य को डैश पंचवर्षीय योजना में शामिल किया गया। सेकंड, फिफ्थ, थर्ड या फिर फर्स्ट?
तो जो हमारा आ, कौन सा फाइव ईयर प्लान था ये, जिसमें कि सेल्फ रिलायंस एक ऑब्जेक्टिव रखा गया था। तो सेल्फ रिलायंस ये था हमारा थर्ड फाइव ईयर प्लान में, जो कि 1961 से लेकर 66 तक रन किया था, ठीक है। Third five year plan was based on the self reliance, ठीक है। और अच्छा ये बताइए कि कौन से में दिया गया था नारा गरीबी हटाओ का, जिसमें कि आपके 20 पॉइंट प्रोग्राम भी दिए गए थे, इसमें आपकी इंडिकेटिव प्लानिंग, इंडिकेटिव प्लानिंग किस फाइव ईयर प्लान में ऑब्जेक्टिव रखा गया था। तो गरीबी हटाओ की अगर बात करें फिफ्थ फाइव ईयर प्लान, और इसी में आपके 20 पॉइंट प्रोग्राम दिए गए थे। इंडिकेटिव प्लानिंग की अगर बात करें एट्थ फाइव ईयर प्लान, और जल्दी से बताइए रोलिंग प्लान, ठीक है, रोलिंग प्लान ये कौन से फाइव ईयर प्लान में आया था। एनुअल प्लान्स, एनुअल प्लान्स कब आए थे? 1991-92 में आए थे एनुअल प्लान्स, ठीक है। और अगर हम बात करें ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान का क्या ऑब्जेक्टिव था, तो that was inclusive and sustainable development. और अगर हम बात करें <laughs> इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान का, उसका था सिर्फ इंक्लूसिव डेवलपमेंट, और ट्वेल्थ का था इंक्लूसिव एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। हम्म, अगले क्वेश्चन पे की ओर बढ़ते हैं। Which of the following years was the treaty of Salbai signed? निम्नलिखित में से किस वर्ष में सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे? 1769, 1817, 1800 या फिर 1782। ट्रीटी ऑफ सालबाई जो कि कब साइन हुई थी? ट्रीटी ऑफ सालबाई हुई थी आपकी फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर के बाद 1782 में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है। और जल्दी से आप बताइए कि जो आपकी ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद तो हम लोगों ने देख ली, और ट्रीटी ऑफ पुरंदर, अब मराठास की बात हो रही है तो ट्रीटी ऑफ पुरंदर और ट्रीटी ऑफ वडगांव, ठीक है, ट्रीटी ऑफ वडगांव ये कब साइन हुई थी? तो ट्रीटी ऑफ पुरंदर की अगर बात करें 1776 में, ठीक है, ट्रीटी ऑफ पुरंदर। और ट्रीटी ऑफ वडगांव की अगर बात करें 1779 में, ठीक है। ये भी आपकी जो मराठास थे उनके साथ में ही ब्रिटिशर्स ने ट्रीटी साइन करी थी, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, twelfth number, limestone, chalk and marble are different forms of, तो आई थिंक इसको बताने की जरूरत है नहीं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा? Option number B, calcium carbonate. न जाने कितनी बार डिस्कस कर चुके हैं। Which of the following is correctly matched, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है ये पूछा है। Trade winds are winters, winter snow storm, Kal Baisakhi are autumn winds, Loo is hot wind या फिर Loo is winter stormy winds. तो यहाँ पे मैंने आपको एक टिप दी थी कि जब भी सिमिलर और कंट्रास्टिंग ऑप्शंस हो आंसर 99% चांस है ही उसी में होगा। एक ऑप्शन बोल रहा है कि लू गर्म विंड है, एक बोल रहा है कि नहीं ठंडी विंड है, तो ये तो गर्म हो सकती है तो ठंडी हो सकती है। तो लू की अगर बात करें तो ये आपकी हॉट विंड है, सभी जानते हैं। ट्रेड विंड की अगर बात करें तो ये विंटर स्नो स्टॉर्म नहीं है। ट्रेड विंड क्या है हमारी, ये एक परमानेंट परमानेंट प्लानिटरी विंड्स हैं जो पूरे प्लानट में ब्लो होती हैं, पूरे प्लानट को कवर करती हैं, ठीक है। ये हम लोगों ने देखा भी था, जिस तरह ये नॉर्थ ईस्टर्लीज होती हैं, साउथ ईस्टर्लीज होती हैं, ठीक है। ये हमारी क्या है, ये ट्रेड विंड्स हैं, ठीक है। इनके सहारे ही पहले ट्रेड होता था, इसलिए इनको ट्रेड, ये वेस्टर्लीज हैं। ऐसे हमारी ईस्टर्लीज ब्लो होती हैं, ठीक है, वेस्टर्लीज ईस्टर्लीज। विंड का जो नाम है वो उसके डायरेक्शन ऑफ ओरिजिन पे पड़ता है। जहाँ पे हमारी ये वेस्टर्लीज और ईस्टर्लीज मिलती हैं, जहाँ भी हमारी वेस्टर्लीज और ईस्टर्लीज मिलते हैं, इसको हम बोलते हैं I T C Z. क्या बोलते हैं इसको? इसको हम बोलते हैं I T C Z, inter tropical convergence zone. Convergence किसका हो रहा है? नॉर्थ ईस्टर्लीज का और साउथ, सॉरी हाँ, नॉर्थ ईस्टर्ली ट्रेड विंड्स का और साउथ ईस्टर्ली ट्रेड विंड का, इनका यहाँ पे मिलन हो रहा है, ठीक है। और हम लोगों ने देखा था कि जो हमारी ट्रेड विंड्स हैं, trade winds in the southern hemisphere are known as roaring forties, furious fifties and shrieking sixties के नाम से जाना जाता है इनको। सदर्न हेमिस्फीयर में जो हमारी वेस्टर्लीज होती हैं उनको इस नाम से जाना जाता है, because southern, because southern hemisphere, काफ़ी बारिश, बारिश हो रही है यहाँ पे। सदर्न हेमिस्फीयर में अगर बात करें तो लैंड मास काफ़ी कम है, ठीक है, लैंड मास काफ़ी कम है, जिसकी वजह से यहाँ पे विंड्स काफ़ी स्पीड से ब्लो करती हैं और इसी वजह से इनको roaring forties, furious fifties, shrieking sixties के नाम से जानते हैं, ठीक। Which of the following is not correct regarding the king. और एक चीज़ और, ये तो हम लोग डिस्कस करना भूल ही गए, काल बैसाखी क्या होती है हमारी? काल बैसाखी होते हैं हमारे प्री मानसून शावर्स। काल बैसाखी हमारे असम में जाने जाते हैं, काल बैसाखी वेस्ट बंगाल और असम में। बरदौली चीरहा के नाम से इनको जाना जाता है, नॉर्वेस्टर्स को बरदौली चीरहा के नाम से जाना जाता है, कहाँ पे? बांग्लादेश में। ये सब नॉर्वेस्टर्स के पार्ट हैं। नॉर्वेस्टर फर्दर हमारे प्री मानसून शावर हैं, जैसे सा-, सा-, सदर्न इंडिया में प्री मानसून शावर को हम किस नाम से जानते हैं? प्री मानसून शावर्स को हम जानते हैं कॉफ-, ब्लॉसम शावर के नाम से, because ये कॉफ़ी की ब्लॉसम में हेल्प करते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं fourteenth, which of the following, और ये जूट के कल्टीवेशन के लिए, जूट के कल्टीवेशन के लिए भी ये जो हमारे काल बैसाखी होते हैं बहुत हेल्प करते हैं, ठीक है। फोर्टीन्थ नंबर पे आते हैं, which of the following is not correct regarding the king Harshvardhan. तो जो हर्षवर्धन किंग थे इनके रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? Harshacharita is the biography written on Harshvardhan, तो ऑब्वियस सी बात है हर्षवर्धन की बायोग्राफी है हर्षचरित्र। किसने लिखी थी ये आप बताएंगे। Harshvardhan court poet was Harisena, ये गलत है, because Harisena जो थे वो समुद्रगुप्त के कोर्ट पोएट थे, जिन्होंने प्रयाग प्रशस्ति पिलर इंस्क्रिप्शन को इंस्क्राइब किया था, समुद्रगुप्त के कोर्ट पोएट थे। हर्षवर्धन के कोर्ट पोएट थे बाण भट्ट, जिन्होंने हर्षचरित्र को कंपोज किया था। हर्षवर्धन ने खुद कंपोज किया था रत्नावली को, रत्नावली इन्होंने खुद कंपोज की थी, लेकिन जो, अ, हर्षचरित्र थी इनकी बायोग्राफी वो बाण भट्ट ने कंपोज की थी। जुआन जांग, जिसको कि हम बोलते हैं ह्यून सांग के नाम से भी, जो कि दूसरा चाइनीज़ ट्रैवलर था वो हर्षवर्धन के कोर्ट में ही आया था, ठीक है। और Harshvardhan rule nearly about 1400 years ago, 1400 साल पहले रूल किया था हर्षवर्धन ने। ये स्टेटमेंट भी आपका बिल्कुल सही है, ठीक। अगले क्वेश्चन पे आते हैं फिफ्टींथ नंबर पे, और कुछ और क्वेश्चन नहीं, समुद्रगुप्त से रिगार्डिंग सारा कुछ हम लोग पहले ही देख चुके हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, identity which of the following statement about the vice president of India is incorrect. तो उपराष्ट्रपति के संबंध में इसमें से कौन सा, अ, स्टेटमेंट गलत है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। वाइस प्रेसिडेंट की इलेक्शन पाँच साल के लिए होती है, बिल्कुल सही बात है। वाइस प्रेसिडेंट के लिए मिनिमम एज कितनी होती है, ये कमेंट बताइए। वाइस प्रेसिडेंट को अगर अपना रेजिग्नेशन देना होता है तो वो किसको देते हैं? वाइस प्रेसिडेंट को अगर मान लेते हैं रिमूव करना है तो इनको किस तरह से रिमूव किया जा सकता है। Members of state legislature do not take part in election, तो मैंने बताया था जो प्रेसिडेंट को हटाता है वही वाइस प्रेसिडेंट को इलेक्ट करता है, और कौन करता है? ऑल एमपीज, यानी कि सभी सांसद, इलेक्टेड और नॉमिनेटेड दोनों, यानी कि एमएलए लोग पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर इसमें हिस्सा नहीं लेते हैं। मतलब ये भी सही हुआ, गलत पूछा है हमसे, इनकरेक्ट देखिए यहाँ पे। He acts as the ex officio chairman of the Rajya Sabha, बिल्कुल सही है, ये हमारा पदेन सभापति होता है राज्यसभा का। और he can be remove from his office by the president approved through a resolution pass by Lok Sabha and Rajya Sabha, गलत है। अगर हम इसके, अ, रिमूवल की बात करें तो वाइस प्रेसिडेंट को आपका पार्लियामेंट रिमूव करता है, एक रेजोल्यूशन पास होता है, राज्यसभा को, राज्यसभा में ही उसका रेजोल्यूशन, रिमूवल का रेजोल्यूशन इनिशिएट हो सकता है, शुरू हो सकता है। चौदह दिन का वाइस प्रेसिडेंट को प्रायर नोटिस देके, पहले नोटिस देके। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि जब हम प्रेसिडेंट को हटाते हैं तो लोकसभा राज्यसभा कहीं पे भी उसके रिमूवल का रेजोल्यूशन इनिशिएट हो सकता है, लेकिन जब वाइस प्रेसिडेंट की बात आती है ना तो राज्यसभा में इनिशिएट हो सकता है, वहाँ पे विशेष बहुमत, ठीक है, स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, और उसके बाद इस ये लोकसभा में जाता है जिसमें सिंपल मेजोरिटी यानी साधारण बहुमत चाहिए होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे गलत होगा। इसके रेजिग्नेशन जब देना होता है तो प्रेसिडेंट को देता है, ये मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आप लिखिए प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट देता है वाइस प्रेसिडेंट को, वाइस प्रेसिडेंट देता है प्रेसिडेंट को। जिस तरह लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो देता है डेप्यूटी स्पीकर को, और डेप्यूटी स्पीकर जो है लोकसभा का वो स्पीकर को देता है, ठीक है, आपस में दोनों मैनेज कर लेते हैं। Is that clear? Removal की बात मैंने आपको बता दी है, एज इसमें पैंतीस साल की मिनिमम चाहिए होती है, ठीक है, और वाइस प्रेसिडेंट राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, याद रखिएगा, वो चेयरमैन होता है लेकिन सदस्य नहीं होता है, मेंबर नहीं होता है, तभी वो कभी ज्वाइंट सिटिंग में प्रिसाइड नहीं कर सकता है संयुक्त बैठक में। Which of the following festivals is known as Vijay Utsav? किसको हम विजय उत्सव के नाम से जानते हैं? Hampi, Konark dance festival, Pushkar fair या फिर गंगा सागर मेला।
किसको जानते हैं विजय उत्सव के नाम से? तो विजय उत्सव के नाम से जानते हैं हम्पी फेस्टिवल को, ठीक है। अब हम्पी से आपको क्या याद आता है? हम्पी कैपिटल थी विजयनगर किंगडम की, जहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता था, जो तुंगभद्रा नदी के किनारे है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है। कोणार्क डांस फेस्टिवल के रिगार्डिंग सारा कुछ हम देख चुके हैं। कोणार्क जो हमारा सन टेम्पल है, जिसको कि हम ब्लैक पगोडा के नाम से जानते हैं, उड़ीसा में है। चंद्रभागा बीच इसी के बगल में है, वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। पुष्कर जो मेला ये राजस्थान में पुष्कर फेयर सेलिब्रेट किया जाता है। और जो गंगा सागर मेला है ये आपका जो सागर आइलैंड पड़ता है वेस्ट बंगाल में, वहाँ पे गंगा सागर मेला ये सेलिब्रेट किया जाता है। क्लियर है? और हम्पी फेस्टिवल अगर पूछ ले कि किस महीने मनाया जाता है, बिकॉज इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, जनवरी में, ठीक। Seventeenth, the proposed Rowlatt Act of 1919 allowed detention of political prisoners without trial for how many years? तो 1919 के प्रस्तावित रॉलेट एक्ट अधिनियम ने डैश के लिए राजनीतिक कैदियों को बिना मुकदमे की हिरासत में कितने दिन रखने की, कितने टाइम रखने की अनुमति दी थी? छः महीने, एक साल, दो महीने, फिर दो साल। तो आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, दो साल। अब ये हमारा था क्या? ये हमारा था anarchical and revolutionaries crimes act, जो सिडनी रॉलेट ने कंपोज किया था, इसलिए उसके नाम पे पड़ गया रॉलेट एक्ट। इसके खिलाफ सत्याग्रह लॉन्च किया गांधी जी ने, रॉलेट सत्याग्रह बोलते हैं। दो लोगों की अरेस्ट हो गई, जिसकी अरेस्ट के प्रोटेस्ट में एक बाग में आपको पता है कि लोग इकट्ठा हुए, और वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस का दिन था, बैसाखी का भी दिन था, और वहाँ पे डायर ने क्या दिए, गोली मारने के निर्देश दिए, और फिर काफ़ी सारे लोगों की वहाँ पे डेथ हो गई। और इस डायर की हत्या किसने करी थी आपको बताना है। वो दो लोग कौन थे? ये थे हमारे सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल। डायर को मारा था हमारे उधम सिंह जी ने। उधम सिंह ने इसकी हत्या की थी। आ, मोहम्मद राम सिंह आज़ाद नाम रख के इसको मारा था वहीं इसके घर में जाके डायर को। क्लियर है? और क्या आप रिकॉल कर सकते हैं इससे? फिर इसके बाद आपको पता है कि ये हत्या हुई और इसका फिर आफ्टर मैथ क्या था कि यहाँ से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चालू होता है कब? 1919 में। एक्चुअल में खिलाफत चालू होता है 1919 में, जिसका लेना देना कुछ इंडिया से नहीं था, तुर्की से लेना देना था, वो सब हम लोग देख चुके हैं। खिलाफत 1919 में अली ब्रदर्स शौकत अली और मौलाना अली चालू करते हैं। उसके बाद उसको गांधी जी मर्ज कर देते हैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन 1920 में जो चालू होता है मर्ज कर देते हैं। फिर 1922 में इसको वापस ले लेते हैं ड्यू टू चौरी चौरा हत्याकांड जो 1922 में होता है, ठीक है। चार फरवरी 1922 को ये चौरी चौरा हत्याकांड होता है, जिसके बाद गांधी जी इसको वापस ले लेते हैं। उसके बाद 1923 को स्वराज पार्टी बनती है, जिसको हम प्रो चेंजर्स के नाम से जानते हैं। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू उस पार्टी को बनाते हैं। सी आर दास उस पार्टी के प्रेसिडेंट बनते हैं, मोतीलाल नेहरू उसके सेक्रेटरी बनते हैं, और जो नहीं इस पार्टी के थे वो उनको हम नो चेंजर्स के नाम से जानते हैं। एटीन्थ नंबर पर आते हैं, the type of forest located in mid latitudinal coastal region is. तो मध्य अक्षांशीय तटीय क्षेत्र में स्थित वनों के प्रकार को क्या बोलते हैं? मानसून, मेडिटेरेनियन, टेम्परेट एवरग्रीन या फिर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं। Type of forest located in mid latitudinal coastal regions. अब मिड लैटिट्यूड है मत, इसका मिड लैटिट्यूड का मतलब क्या होता है?
इसका मतलब होता है 30 डिग्री से लेके आप 60 डिग्री जो लैटिट्यूड्स हैं उसको बोल सकते हैं मिड लैटिट्यूड्स, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के नीचे, लेकिन आर्कटिक सर्कल से थोड़ा सा नीचे और आर्कटिक अंटार्कटिक सर्कल से ऊपर, यानी ट्रॉपिक्स और अंटार्कटिक्स के बीच में। क्लियर है ये चीज़? इनको मिड लैटिट्यूड बोलते हैं। तो भाई ट्रॉपिकल नाम तो हटा ही दो, ट्रॉपिकल नाम तो हटा ही दो। कोस्ट में पाए जाते हैं, कोस्ट में। अब मानसून भी हटाओ तो मानसूनल वन कहाँ पाए जाते हैं? जो इंडिया का जो लैटिट्यूड अगर हम देखें, और इंडिया का लैटिट्यूड आप जानते हैं कितना है, तो ये भी नहीं होगा। मेडिटेरेनियन भी नहीं होगा, ठीक है। आंसर इसमें होगा टेम्परेट एवरग्रीन, क्योंकि कोस्ट के पास में, कोस्ट के पास आपको पता है बहुत बारिश होती है, तो आंसर यहाँ टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट होगा। इसमें कुछ आपके पक्षी देखने को मिलते हैं, मोनल, फेजेंट, इनके नाम याद रखिएगा। ये कुछ बर्ड्स मिलती हैं जो कि आपकी एनसीईआरटी में लिखी हुई हैं, तो पूछ सकता है ये, ठीक है। और कुछ नहीं, बाकी फॉरेस्ट के रिगार्डिंग सब कुछ देख चुके हैं कि इंडिया में सबसे ज़्यादा टाइप ऑफ फॉरेस्ट कौन से देखने को मिलते हैं, ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है। एवरग्रीन फॉरेस्ट जल्दी से रिकॉल करिए, evergreen forest ebony, mahogany, cinchona, any. Cinchona की बार्क को मलेरिया के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। मलेरिया 25 अप्रैल मलेरिया डे मनाते हैं, और मलेरिया के लिए उससे हम क्यूनाइन दवा को बनाते हैं। मलेरिया के लिए प्लाज्मोडियम रिस्पॉन्सिबल होता है, फीमेल एनोफिलीज उसका कैरियर होता है। एवरग्रीन हमें वहाँ देखने को मिलता है जहाँ ढाई सौ सेंटीमीटर से ज़्यादा की रेनफॉल होती है, और सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। यहाँ पे हमें एपी हाइट्स देखने को मिलते हैं, एपी हाइट्स, ठीक है। और यहाँ के जो ट्रीज़ होते हैं वो सारे एक साथ अपनी पत्तियों को नहीं गिराते हैं, पत्तियाँ गिराते हैं लेकिन सारे एक साथ नहीं गिराते हैं। और यहाँ पे लेयर्ड ट्रीज़ देखने को मिलते हैं, यानी बहुत लंबे छोटे और श्रब्स तक देखने को मिलते हैं, हर लेयर के यहाँ पे आपको प्लांट्स देखने को मिलते हैं। अब आते हैं आखिरी क्वेश्चन पे, and that is twentieth, what platform was launch by the government of India to digit digitize universal immunization. तो जो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, यानी कि सभी को एक तरह से टीकाकरण देना, उसको डिजिटाइज किया गया कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च करके, तो दैट प्लेटफॉर्म वाज यूविन, ठीक है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन यूविन। और यहाँ पे हमारा ख़त्म होता है आजकल। और एक चीज़, अच्छा ये बताइए कि हमने कब तक टारगेट रखा है सिकल सेल अनीमिया को एलिमिनेट करने के लिए? सिकल सेल अनीमिया को हमने कब तक एलिमिनेट करने का टारगेट रखा है, बताइए जल्दी से कमेंट में। और जो अनीमिया है वो किस आ, की कमी की वजह से ये बीमारी होती है, ये बताइए जल्दी से। और हमने एक और बीमारी थी काला आज़ार, उसको भी एलिमिनेट करने का टारगेट रखा था 2022 तक, ठीक है। और काला आज़ार किसकी वजह से होती है, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। जो काला आज़ार बीमारी होती है वो एक प्रोटोजोआ होता है हमारा लेश लेशमैनिया, ठीक है, लेशमैनिया प्रोटोजोआ की वजह से होती है। और लेशमैनिया में किस तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, बाइनरी फ्यूजन होता है लेशमैनिया में, ठीक है। और काला आज़ार आपका प्लाज्मोडियम मैंने आपको बता दिया है, सॉरी प्रोटोजोआ बता दिया लेशमैनिया। और इसका जो कैरियर होता है वो सैंड फ्लाई होता है। इसी तरह आपका एक होता है स्लीपिंग सिकनेस डिजीज़ होता है, इसका जो प्रोटोजोआ होता है वो आपको होता है ट्रिपानोसोमा, और इसमें जो कैरियर होता है दैट इज़ सेसे फ्लाइज। और सिकल सेल अनीमिया 2047 तक इसी बजट में हम लोगों ने अनाउंस किया है एलिमिनेट करने को। और अनीमिया जो है वो आयरन की कमी की वजह से होता है। क्लियर है?
ठीक है, और यहाँ पे होता है हमारा सेशन आज का ख़त्म। सबका सही है, दीक्षा, सौरभ, पूजा, प्रीति, पनादा, हरीश, सौरभ, अमन, उमेश, राघव, समिता। बाकी कल बड़ा सेशन रहेगा फोर पी एम पे, ठीक है। तो आई वुड अर्ज एवरीवन कि फोर पी एम पे सभी लोग आ जाएंगे, क्योंकि आई अगेन रिपीट वो थोड़ा सा बड़ा सेशन रहेगा और मैं कोशिश करूँगा कि जितने हमारे लेक्चर्स ख़त्म हो जाएँ उतना ख़त्म हो जाए, ठीक है। मतलब कोशिश में यही रहेगी, ठीक है, right. Should I watch the whole series और IRS will be enough? Karishma ji, अभी जितना भी टाइम है उसमें आप जितना कर सकते हैं उतना इनफ है, ठीक है। अब इतना टाइम नहीं बाकी कि सारी चीज़ें कर सकें, जितना करें उसको बट रिवाइज ज़रूर करते रहें, ऑलराइट। चलिए भाई, thank you सभी को, और हैप्पी बर्थडे पूजा और ब्लेसिंग्स बिल्कुल, ठीक है। और सभी को भाई जिसका भी आगे बर्थडे है जुलाई में, जुलाई में मेरे घर में भी दो बर्थडे हैं, ठीक है। हैप्पी बर्थडे पूजा और सभी लोगों को जिनका भी आगे बर्थडे है। और कल मिलते हैं फोर पी एम पे, ठीक है सर। चलो, thank you.